अगर तुम रिवीजन को टाल रहे हो तो तुम्हारा NEET नहीं होगा, अगर तुम टेस्ट नहीं दे रहे हो तो तुम्हारा NEET नहीं होगा, अगर टेस्ट को एनालाइज नहीं कर रहे हो तो तुम्हारा NEET नहीं होगा, और अगर पीवाईक्यूज नहीं कर रहे हो तो भी तुम्हारा NEET नहीं होगा। So hey everyone, myself Devendra Shah, I am first year MBBS student at AIIMS Rishikesh. तो आज मैं तुम्हें ये बताने वाला हूँ कि वो क्या-क्या गलतियां हैं और उनको तुम कैसे अवॉइड कर सकते हो जो तुम्हें NEET क्रैक करने से रोक सकती हैं। तो सबसे पहले मैं तुम्हें ब्रीफली बता दूं कि आज हम क्या बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे इंपॉर्टेंट चीज की, रिवीजन कैसे करना है, कैसे मेंटेन करना है, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे टेस्ट कैसे देना है, क्या देना है, कौन-कौन से टेस्ट देना है, माइनर मेजर दोनों के क्या इंपॉर्टेंस है उसके बारे में। उसके बाद टेस्ट देने के बाद तुमसे हम बात करेंगे कि टेस्ट एनालिसिस कैसे करनी है, कैसे एरर को कम करना है, कैसे एरर बुक मेंटेन करनी है। उसके बाद मैं बात करूंगा पीवाईक्यू के बारे में। आगे स्टार्ट करने से पहले मैं तुम्हें बता दूं कि हम सिलेबस की बात नहीं करेंगे, क्योंकि अभी जिस लेवल पे तुम हो तुम्हें आइडिया तुम्हारा होने ही वाला है या हो चुका है, ठीक है। तो हम डायरेक्ट बात करेंगे रिवीजन की कि रिवीजन कैसे करना है। तो हम पहले पर्टिकुलर सब्जेक्ट की बात करते हैं, फिजिक्स। इसके देखो क्या है, थ्योरी है, प्लस थ्योरी के साथ बहुत सारे क्वेश्चंस तुम्हें आने चाहिए। तो इसको हम रिवाइज भी उसी सेंस में करेंगे कि हम एक बार थ्योरी और फॉर्मूला ये देख लें, उसके बाद क्वेश्चंस बहुत सारा प्रैक्टिस कर लें। तो सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, मैंने बहुत बार बोला है कि एक फॉर्मूला शीट बनाओ जिसमें सारे फॉर्मूले चैप्टर के रखो, एक पेज, दो पेज, तीन पेज, जितना तुम्हें लगे उतने में बनाओ। अब जब तुम रिवाइज करोगे, एक बार फॉर्मूला शीट पढ़ लिया है ना, फॉर्मूला शीट पढ़ लिया, फॉर्मूला देख लिया, रिवाइज कर लिया। अब तुम्हें कुछ और याद नहीं करना, थ्योरी पे नहीं जानी है या बुक नहीं रीडिंग करनी है। अब तुम गए डायरेक्ट मॉड्यूल पे, जो तुम स्टार्टिंग से सॉल्व करते आओगे उसी मॉड्यूल पे, ये नहीं कि कोई नया कर रहा है, नहीं, जो करते आए हो सिर्फ उसी को तुम्हें करना है, है ना। अब उसमें साठ सत्तर अस्सी क्वेश्चन कर लिए। अब जो उसमें तुम्हें डाउट्स आते होंगे उसके लिए थोड़ा सा प्रॉपर तरीके से पढ़ना, जो मतलब पर्टिकुलर क्वेश्चन तुम्हें डाउट आ रहे हैं कि नहीं यार इस कंसेप्ट वाला मुझे बन नहीं रहा है, तो उसके लिए प्रॉपर रिवाइज करो। बाकी के लिए तुम्हें आता है तो हर चीज को रिवाइज नहीं करना, इतना टाइम तुम नहीं दे सकते चीजों को, ठीक है। अब जो चीज मैंने फिजिक्स के लिए बताया वही चीज तुम फिजिकल केमिस्ट्री के लिए अप्लाई करोगे, क्योंकि इसमें भी फॉर्मूला आते हैं और साथ में बहुत सारे इसमें भी थ्योरी वाले, मतलब थ्योरेटिकल नहीं, मोस्टली क्वेश्चंस आते हैं, न्यूमेरिकल्स आते हैं, है ना। तो तुमको सेम अप्लाई करना है, बट यहाँ पे एक एक्स्ट्रा चीज ऐड करना, एनसीईआरटी की रीडिंग। एनसीईआरटी फिजिकल के लिए मतलब थोड़ा सा कर सकते हो, मतलब करना है तुम्हें, क्योंकि थोड़ा बहुत उसमें थ्योरेटिकल टाइप के स्टेटमेंट टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अब मैं अपनी बताऊं तो मैंने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी फिजिक्स के लिए, लिटरली बता रहा हूँ, मैंने नहीं पढ़ी। क्यों? अब तुम बोलोगे यार थ्योरी आपका कैसे हुआ, मतलब जो थ्योरेटिकल चीजें थी, स्टेटमेंट क्वेश्चन आपने वो कैसे किया। यार देखो, इतना हमें जो टीचर पढ़ाते हैं ना वो काफी एक्सपीरियंस होते हैं, ठीक है, उनके पास बहुत एक्सपीरियंस होता है, तो उनको पता है कितना थ्योरी इंपॉर्टेंस, तो उतना वो पढ़ा देते हैं, तो तुम्हें एक्स्ट्रा करने की जरूरत वैसे है नहीं। अब इट्स अप टू यू कि तुम्हें एनसीईआरटी पढ़नी है या नहीं, ठीक है। मेरी तो बिल्कुल इच्छा नहीं होती थी फिजिक्स की पढ़ने की, तो मैंने नहीं पढ़ी है फिजिक्स के लिए, बट बाकियों के लिए मैंने पढ़ी है। फिजिकल केमिस्ट्री तुम्हें पढ़ना है। अब दूसरे सब्जेक्ट की बात करते हैं कि बायो, बायो कैसे करनी है। अब देखो बायो में मैं हर बार बोलता हूँ शॉर्ट नोट्स बना लेना। शॉर्ट नोट्स बेसिकली तुम्हें ना वन वर्ड के लिए ज्यादा आसान होंगे, मतलब वन वर्ड तुम्हें रिवाइज उससे ज्यादा मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन होंगे। शॉर्ट नोट जो होगा वो तुम्हें बस दस पंद्रह मिनट में तुम्हें रिवाइज करवा देगा, बट स्टेटमेंट के लिए बीच बीच में तुम्हें एनसीईआरटी पढ़नी भी जरूरी है। जैसे तुमने दो तीन बार शॉर्ट नोट पढ़ा, उसके बाद एक बार तुमने प्रॉपर एनसीईआरटी पढ़ी, तब तुम्हारा ही फायदा होगा, नहीं तो शॉर्ट नोट से ये हो जाएगा कि सारे क्वेश्चन हो जाएंगे, बट स्टेटमेंट वाले ना एनसीईआरटी की जरूरत पड़ेगी, तो इनको दोनों को लेके चलना है, शॉर्ट नोट प्लस एनसीईआरटी, और इसके बाद जाके क्वेश्चन कर लेना है। मतलब तुम रिवीजन करने गए, शॉर्ट नोट्स पढ़ा, क्वेश्चन कर लिया, हो गया। दो बार तुमने, दो तीन बार तुमने शॉर्ट नोट पढ़ा, उसके बाद तुम क्या करोगे, तुम पढ़ोगे एनसीईआरटी, ताकि तुम्हारे स्टेटमेंट वाले भी अच्छे से दिमाग में रहें। अभी ऐसे ही बायो जैसा कर लिया ना, जैसा बायो किया वैसा ही तुम्हें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक करना है। इनऑर्गेनिक को तुम्हें मतलब इतना अच्छे से तुम्हें एनसीईआरटी करनी है भाई, उसमें कुछ भी कोई भी लाइन का क्वेश्चन आ सकता है। मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूँ, करीब जब मैं सॉल्व कर रहा था, लाइक मैं अपने टाइम पे था, तो 2020 का क्वेश्चन था, कुछ एक क्वेश्चन था, इम्प्योरिटीज बतानी थी कि इसमें ये मतलब जो भी कंपाउंड है इसमें इम्प्योरिटीज क्या क्या होती है, और है ना, पी ब्लॉक का क्वेश्चन था शायद इलेवेंथ क्लास का। अब मुझे लगा यार ये मैं जब एनसीईआरटी पढ़ा तो मुझे लगा नहीं ये इंपॉर्टेंट है, मैंने बोला इम्प्योरिटीज कौन ही पूछेगा, बट ऐसा हुआ नहीं भाई, वो इतना तगड़ा क्वेश्चन आया, मेरे को बना ही नहीं। मैं बोला यार ये पीवाईक्यूज नहीं बना, मतलब तुम्हें इतना इंपॉर्टेंट है तुम्हारा, क्यों? क्योंकि तुम्हें एनसीईआरटी मतलब इतने अच्छे से तुम्हें इनऑर्गेनिक की करनी है और तुम्हें करनी पड़ेगी। ऑर्गेनिक की बात करें तो ऑर्गेनिक में तुम्हें बेसिकली रिएक्शन, सारे नेम्ड रिएक्शन याद होने चाहिए, सारे रिएक्शन एनसीईआरटी से ही, एक्स्ट्रा तुम बस समझने के लिए कर सकते हो, बट याद करने के लिए बस एनसीईआरटी, एनसीईआरटी से बाहर जाने की कोई जरूरत नहीं है। अब तुमने कर लिया है रिवीजन, अब तुम्हें क्या करना है, अब दूसरी चीज के बारे में बात करेंगे कि अब देना है तुम्हें टेस्ट। अब तुम सोच रहे हो कि यार माइनर टेस्ट दूं या मेजर टेस्ट दूं। अब मैं बता दूं माइनर क्या है। माइनर वो है यार दो तीन तीन चार चार चैप्टर के सारे सब्जेक्ट के टेस्ट होते हैं, और मेजर समझ लो मॉक टेस्ट है जो सारा सिलेबस आता है। तो अभी जिस लेवल पे हो तुम, छह महीने हैं तुम्हारे पास, तो अभी मेजर देने का इतना कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। देखो आखिरी के डेढ़ दो महीने दोगे, दो महीने इनफ होता है, ठीक है, मैंने भी दो ही महीने दिए हैं। अब माइनर के मैं तुम्हें इंपॉर्टेंस बता दूं क्या है। माइनर का ये इंपॉर्टेंस है कि तुम्हें ये तुम्हारी औकात दिखाएगा कि तुम्हारा उस चैप्टर में तुम्हें कितना आता है। अब मेजर का क्या है, मेजर में तुम्हें अच्छा भी करा सकता है, बुरा भी करा सकता है। क्यों? अब अच्छा बुरा यूं होगा कि देखो यार एक चैप्टर में बहुत सारे टॉपिक्स हैं, बहुत सारे तुम्हें आते हैं, बहुत सारे नहीं आते हैं। अब मेजर में अगर वो आया जो तुम्हें आता है तो तुम्हें लगा कि यार ये चैप्टर मुझे आता है, बट अगर तुम्हारा वो आया जो तुम्हें नहीं आता तो तुम्हें लगा ये नहीं आता। तो मतलब इसे तुम्हें प्रॉपर आइडिया नहीं मिलता कि तुम्हारा चैप्टर अच्छा है या नहीं। इसको पता करने के लिए माइनर टेस्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए तुम्हें माइनर टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि इसे पता रहेगा कि मुझे चैप्टर आता है, ये चैप्टर नहीं आता, क्योंकि बहुत सारे वैरायटी वैरायटी क्वेश्चन मिलेंगे जो तुमने शायद कभी मॉडल के टाइम में बना किए हो, बट टेस्ट में मिल जाए, क्योंकि टेस्ट तुम्हें उस तरीके से बनाया जाता है तुम्हें पता चले कि तुम्हें आता है या नहीं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, माइनर टेस्ट अभी से देना है तुम्हें, है ना। माइनर टेस्ट में कोई वो मत करना, माइनर टेस्ट अभी से ही, मतलब पहले भी तुम दे रहे हो और इसको कंटिन्यू करना है, ये नहीं कि अभी हम डायरेक्ट मेजर पे आ गए। माइनर टेस्ट इक्वली इंपॉर्टेंट है जितना मेजर टेस्ट इंपॉर्टेंट है। और आखिरी में मेजर टेस्ट तुम 50 के आसपास भी कर लोगे तो बहुत है, मैंने करीब 60-70 किए होंगे, तुम जितना कर लो बट मिनिमम 50 तो कर ही लेना, है ना। तो ये टेस्ट के बारे में हो गया।
अब तुमने रिवाइज भी कर लिया, टेस्ट भी दे लिया, तो अब तीसरी इंपॉर्टेंट चीज टेस्ट एनालिसिस, इसको कैसे करना है। अब देखो जब टेस्ट एनालाइज कर रहे हो, तुम्हारे मान लो पंद्रह गलत हुए, तीस गलत हुए, ठीक है। अब तुमको देखना है, दो चीज को पता करना है कि ये माइनर मिस्टेक था या मेजर मिस्टेक है। मेजर मिस्टेक यानी कंसेप्चुअल मिस्टेक है, है ना। अब तुम इसको कैसे देखोगे? अब माइनर मिस्टेक क्या होता है? कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया, तुम क्वेश्चन क्या पढ़े कि वो नॉट पूछा है तुमने आ, उल्टा कर दिया, ये बोला है कि इसमें से कौन सा नहीं होगा, तुमने कर दिया कौन सा होगा, तो ये सब माइनर मिस्टेक होती हैं। ये तुम वैसे तो ये सबसे ज्यादा मतलब दिक्कत करने वाली है कि तुम्हें आते हुए भी तुम गलत कर रहे हो, तो ये सबसे ज्यादा बेकार चीज होता है। अगर कंसेप्चुअल मिस्टेक है तो समझ आता है कि तुम्हें आता नहीं है इसलिए तुमने गलत किया, बट अगर तुम्हें आता है तो भी तुम गलत कर रहे हो तो सबसे ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम होता है। तो सबसे पहले तुम माइनर मिस्टेक को हटाओ। कैसे हटाओगे यार? तुम क्वेश्चन ढंग से पढ़ो, प्रॉपर फोकस तरीके से पढ़ो, क्योंकि तुम क्वेश्चन पूरा अच्छे से पढ़ो, क्योंकि बहुत बार होता है हमें क्वेश्चन की आदत होती है ना कि यार हमेशा यही पूछता है तो यही पूछेगा, हमें लगता है दिमाग पहले से वो मतलब समझ आता है कि ऐसा होगा, बट ऐसा होता नहीं है। तो तुम्हें प्रॉपर क्वेश्चन पढ़ना है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना। क्वेश्चन अगर नहीं पढ़ोगे तो तुम्हें समझ नहीं आएगा क्या बोल रहा है। और दूसरी चीज कैलकुलेशन, जल्दबाजी में कैलकुलेशन गलत मत करना, स्पेशली फिजिक्स का। देखो लुल्लू क्वेश्चन आते हैं, तुम्हें पता ही है, है ना, और कोई रॉकेट साइंस वहां पे लगाना नहीं होता। क्यों? क्योंकि यार NEET का फिजिक्स तुम्हें ही पता है यार, नॉर्मल से ही कैलकुलेशन होंगे एज कंपेयर टू जेई, तो तुम उसमें गलत करो तो यार बहुत ज़्यादा गलत हो, है ना। तो इतना नहीं करना है, कैलकुलेशन मिस्टेक जितना कम कर सको, क्योंकि नंबर वो भी खाएगा, बहुत ज़्यादा खाता है। अब मेजर मिस्टेक की बात करते हैं, जो कि होता है क्या, वो होता है कंसेप्ट या थ्योरी, है ना, कंसेप्ट या थ्योरी। अब तुमको फाइंड करना है कि अब वो चैप्टर कौन सा है, तुमको देखना है यार। मोस्टली अगर कोई एक पर्टिकुलर चैप्टर होगा तो तुम्हें लगेगा कि यार ये पर्टिकुलर चैप्टर है या पर्टिकुलर टॉपिक है जो मेरा बार बार गलत हो रहा है, इसको तुम मतलब ट्रेंड दो तीन टेस्ट दोगे तुम्हें ट्रेंड समझ आएगा कि यार मेरा यही यही चैप्टर है, यही टॉपिक है जो बार बार गलत करता हूँ। तो अब इसको क्या करोगे, इसको प्रॉपर कंसेप्ट समझोगे, थ्योरी पढ़ोगे, अगर नहीं समझ आया लेक्चर देखोगे, बट इसको स्ट्रांग करोगे। अगर जो तुम्हें नहीं आ रहा है उसको स्ट्रांग कर लिए, बस तुम्हारा नंबर इंक्रीज होगा। बट ये कंफर्म होता है कि कोई पर्टिकुलर टॉपिक या पर्टिकुलर दिमाग में जो एक पॉइंट है, मतलब दिमाग में पॉइंट नहीं, जो पर्टिकुलर एक बुक में पॉइंट है, वो तुम गलत करते हो हर बार। तो इसको अगर तुम पकड़ लिए, बस तुम्हारा टेस्ट एनालिसिस हो गया। और दूसरी तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, तुमने मिस्टेक पकड़ लिया, माइनर मेजर दोनों। अब तुम मिस्टेक बुक बनाओगे, एक मिस्टेक बुक जो कि मैंने बनाई हुई थी, एक मैंने डायरी ली। अब जो टेस्ट में मैं देखा, एनालाइज किया, अब जो जैसे कुछ होते हैं, जैसे कुछ एक वैल्यू दी जो मुझे भूल गया था, ऐसे वैल्यू वाली चीजें मैं उसमें लिख रहा था, इसकी वैल्यू ये है, इसका ये है। अब इससे क्या करता, अब मिस्टेक बुक का यूज मैं कैसे करता, मैंने अपनी मिस्टेक लिख ली, ये नहीं कि पूरा क्वेश्चन उतार लिया, उसके आंसर और उसका क्या क्वेश्चन था वो लिख लिया, ठीक है। अब उसका मैंने यूज कैसे किया, जब भी पढ़ने का मन नहीं हुआ, इवनिंग हुआ, छत पे टहलने गया, उसको कॉपी को उठाया, ले गया, कॉपी को मैंने एक बार रिवाइज कर लिया, मुझसे मुझे पता चल गया ना कि मैं क्या गलत कर रहा हूँ, तो मैं रिवाइज कर लिया। अपनी गलती को जितनी बार रिवाइज करोगे ना तो वो गलतियाँ कम होते जाएंगी। यार अब बात करते हैं पीवाईक्यू के बारे में। मतलब छोड़, सुनने में छोटी सी चीज़ लगती है यार, बट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे तुम्हें पता चलता है तुम्हारा प्रिपरेशन सही ट्रैक पे जा रहा है या नहीं। अब अगर तुम पीवाईक्यू कर रहे हो, मतलब NEET का क्वेश्चन कर पा रहे हो जो NEET का लेवल है, तो तुम्हारी प्रिपरेशन सही ट्रैक पे जा रही है। बट अगर वही तुमसे नहीं बन रहा है तो तुम्हारा ट्रैक यार बहुत गलत है। अगर तुमसे वो नहीं हो रहा है तो तुम गलत ट्रैक पे जा रहे हो, गलत तरीके से सॉल्व कर रहे हो, गलत तरीके से पढ़ाई कर रहे हो। अब पीवाईक्यूज कितनी करनी चाहिए, मतलब कितने साल पुरानी करनी चाहिए? देखो जो बहुत पुरानी होती है ना, करने की जरूरत नहीं है, मैं बताऊंगा क्यों। देखो मोस्टली हमें 10-15 साल इनफ होता है करने के लिए, उतना तुमसे आइडिया लग जाएगा। वो बस पीवाईक्यूज आइडिया लेने के लिए ही होता है कि तुम्हें आ रही होती है या नहीं। अब देखो पुराना करने में दिक्कत क्या है। अब तुम बायो के कुछ पुराने क्वेश्चन उठाओगे 15-20 साल पहले, स्पेशली माइक्रोब्स वाले क्वेश्चंस, तो उसमें क्या होता है कि यार तुम आ, मतलब एनसीईआरटी से ही होता है, बट वो एनसीईआरटी पुरानी होती है जो हमारे नई एनसीईआरटी में वो क्वेश्चन या वो टॉपिक नहीं दिया होता है। अब इससे तुम्हें लगता है कि यार वो एक्स्ट्रा है तो हमें एक्स्ट्रा पढ़ना चाहिए, बट ऐसा नहीं है, एक्स्ट्रा मत पढ़ना, पहले एनसीईआरटी पे फोकस करो। अगर तुम्हें लग रहा है एनसीईआरटी हंड्रेड परसेंट कर लियो तभी एक्स्ट्रा पे जाना, नहीं तो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। अब मैं तुम्हें एक बुक बता दूं जो कि पीडब्ल्यू की आती है 36 ईयर की, जिसमें तुम्हें टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज सारे सोल्यूशन मिलेंगे पीवाईक्यू के। अगर तुम लेना चाहते हो तो पीडब्ल्यू स्टोर से ले सकते हो, और साथ में मेरा कूपन कोड यूज करोगे देव वन फिफ्टी तो तुम्हें एट टू टेन परसेंट का आराम से डिस्काउंट मिल जाएगा। ये जो मैंने चार चीज़ बताई, अगर तुम इनमें से एक भी चीज़ नहीं कर रहे थे तो तुम्हारा प्रिपरेशन एक गलत ट्रैक पे जा रहा था। बट इन चारों को तुम अब से करना शुरू कर दो, प्रॉपर तरीके से करो, प्रॉपर रिवाइज करो, प्रॉपर टेस्ट दो, प्रॉपर टेस्ट को एनालाइज करो और पीवाईक्यू भी सॉल्व करो। और अगर तुम्हारा और भी कुछ डाउट बचता है, जो तुम्हें डाउट हो रहा होगा क्या करना चाहिए क्या नहीं, तो तुम कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं तुरंत आंसर कर दूंगा तुम्हें। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलना एंड सब्सक्राइब तो कर ही देना। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।